Common words meaning in English थाली थाली को इंग्लिश में कहते हैं प्लेट थाली प्लेट Next word है प्रात प्रात जो के थाली से बड़ी होती है उसको इंग्लिश में कहते हैं प्लेटर क्टोरा या क्टोरी क्टोरा या क्टोरी को इंग्लिश में कहते हैं बॉल कांटे को इंगलिश में कहते हैं फॉक नेक्स्ट वर्ड है छीलने वाला चाकू छीलने वाले चाकू को इंगलिश में पीलर कहते हैं इसे आलू या गाजे बगरा पील की जाती है मतलब छीली जाती है उसको इंगलिश में पीलर कहते हैं नेक्स्ट वर्ड है चमच। चमच को इंग्लिश में स्पून कहते हैं। प्याला प्याले को इंग्लिश में कहेंगे कप और किष्ट्री जिसमें चाय को ठंडी करके पीते हैं। उसको इंग्लिश में फाफर कहते हैं, फाफर. कद्दुकश, कद्दुकश जिफ्रे, जिफ्रे, गाज्रे या मुलिव गैरा कश की जाती हैं, उसको इंग्लिश में ग्रेटर कहते हैं, ग्रेटर. नेक्स्ट वर्ड है चायदानी चायदानी को इंग्लिश में टी पॉट कहते हैं टी पॉट चाय की छलनी चाय की छलनी को इंग्लिश में टी स्ट्रेनर कहते हैं टी स्ट्रेनर नेक्स्ट वर्ड है छलनी छलनी जो आटब गैरा के छानने के काम आती है उसको इंग्लिश में फिफ्टर इस तरह की छलनी को इंग्लिश में फिफ्टर कहेंगे फिफ्टर नेक्स्ट वर्ड है छलनी छलनी जो के पाफ्ता वगेरा के पानी के चानने के काम आती है इस तरह की छलनी को इंग्लिश में कोलेंडर कहेंगे next word है मथनी मथनी या गोटा इसको हम गोटा कहते हैं आप comment section में बताईएगा आप इसको अपनी वबान में क्या कहते हैं वैसे इसको इंगलिष में बोलते है Chanel चईडनल next word है चकला चकला इसको इंगलिष में pastry board कहते हैं pastry board next है बेलन बेलन को इंग्लिश में रॉलिंग पिन कहते हैं नेक्स्ट वर्ड है तवा तवे को इंग्लिश में ग्रीडल तवे को इंग्लिश में ग्रीडल कहते हैं ग्रीडल नेक्स्ट वर्ड है चुम्टा चुम्टे को इंग्लिश में टॉंग्स कहते हैं टॉंग्स next है चुला, चुले को इंग्लिश में stove कहते हैं, stove next word है curl या हावन दफ्ता, curl या हावन दफ्ते को इंग्लिश में mortar या पैफल कहते हैं, mortar and पैफल next word है कर्शी, कर्शी को इंग्लिश में ladle कहते हैं, जो के दाल वगरा डालने के काम आता है, ladle नेक्स्ट वर्ड है कल्ची कल्ची को इंग्लिश में स्कीमर कहते हैं स्कीमर नेक्स्ट वर्ड है देगची देगची को इंग्लिश में कैटल या सास्पेन कहते हैं कैटल या सास्पेन नेक्स्ट वर्ड है चप्टा चमच चप्टा चमल जो के चावल वगएरा डालने के काम आता है उसको इंगलिश में स्पैचुला कहते हैं स्पैचुला नेक्स्ट मर्ड है कडाही कडाही को इंगलिश में वॉक कहते हैं वॉक नेक्स्ट वर्ड है डोल डोल या इसको मगी भी कहते हैं जो के दूद वगएरा डालने के काम आती है इसको इंग्लिश में milk can कहते हैं milk can नेक्स्ट वर्ड है डकन डकन को इंग्लिश में lid कहते हैं lid नेक्स्ट वर्ड है कूची कूची जो के बरतन वगएरा साफ करने के काम आती है इसको इंग्लिश में steel wool कहते हैं lemon चोडने वाला lemon चोडने वाले को इंग्लिश में lemon squeezer कहते हैं लाफ्ट वर्ड है आलू मफलने वाला आलू मफलने वाले को इंग्लिश में potato smasher कहते हैं potato smasher